हेलो दोस्तों, मेरे चैनल Sidh Shabar Mantra में आपका हार्दिक स्वागत है। और दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक मंत्र लेकर के आया हूँ। जैसे मान लिया किसी को आप भूत रोग, किसी ने भूत को, भूत ने किसी को पकड़ लिया, और वो दरअसल में होता क्या है कि जब भूत किसी के शरीर में प्रवेश कर जाता है, भूत प्रेत, तो उस व्यक्ति की चेतना लुप्त हो जाती है, यानी कोई वो विकृत सी अवस्था में हो जाता है, उसे अपना अनुभव नहीं होता कि ज़्यादातर के अवस्थाओं में कि मैं क्या कर रहा हूँ, क्या नहीं कर रहा हूँ। वो एक अस्वाभाविक सा क्रिया, मतलब इस तरह का व्यवहार करने लगता है। और उस कभी-कभी तो वे मतलब इतना अवचेतन मन जागृत हो जाता है कि वो पता नहीं कहाँ-कहाँ की वो स्मृतियों को बताने लगता है तमाम, जैसे कि इसको सब ज्ञात अज्ञात, और वो दुनिया भर की वो चीज़ें बताने लगता है कि वहाँ ऐसा हो रखा है, वहाँ ये हो रहा, वहाँ वो हुआ, मतलब इस तरीके से रहस्योद्घाटन करने लगता है। और जिसे सुनकर लोग जो आश्चर्यचकित हो जाते हैं। <laughs> कई बार तो लोग उसको भगत ही मान के बैठ जाते हैं कि अरे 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 फलाना आदमी तो बहुत बहुत दूर की बताता है, बहुत बहुत ये करता है। लेकिन असलियत में होता क्या है कि वो कई बार उसको भूत पकड़ लेता है, तो वो प्रेत जो है वो उसके अंदर घुस करके बैठ जाता है और वो दुनिया भर की बातें फिर गाने लगता है। और कई के साथ ऐसा होता है कि कुछ भूत प्रेत ऐसे होते हैं कि वो अपनी योनि में ही उसको ले जाने की सोचते हैं कि भाई वो क्या होता है कि रो-, मतलब उस रोगी को जो है वो कुछ ऐसा रोगी से उससे करवा देते हैं कि जिससे कि उसकी मृत्यु हो जाती है। तो और ऐसे रोगी का अगर जल्दी से उपचार ना किया गया तो फिर वो मर ही जाता है, वो उसका प्राण जो है वो ले जाते हैं वो उसके साथ में। तो उसी के उसमें मैं आपको एक ऐसा मंत्र बताऊंगा कि जो भूत रोग का विनाशक मंत्र है, बिल्कुल एकदम। और मंत्र बहुत ही शक्तिशाली अद्वितीय है और साबर मंत्र है। तो मैं इसकी साधना विधि मैं आपको पहले बता दूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल नए सब्सक्राइबर्स हैं, मेरे जो नए लोग व्यूवर्स हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के बटन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि मैं जो भी रो, रोज़ एक वीडियो मैं डालता हूं तो जो भी मैं वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। और अच्छा लगे मेरा वीडियो तो फिर उसको लाइक और शेयर भी ज़रूर कर देना। लाइक तो प्लीज़ कर ही देना, इतना तो बनता ही है यार, और इसका कोई पैसा भी नहीं लगता है आपसे, आपका कुछ जाता भी नहीं है। मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो आप इतना तो आप कर ही सकते हो। इस मंत्र को सिद्ध करने के लिए आपको ग्रहण काल की आवश्यकता होती है। अभी 21 तारीख को आपका ग्रहण काल पड़ेगा, सूर्य ग्रहण है, तो उसमें आप इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हो। इसमें 1011 बार आपको मंत्र जप करना है और मंत्र जप समाप्ति के बाद में 108 बार मंत्र पढ़ करके लोबान की आहुति दें, मतलब एक छोटा सा हवन कर लें, तो ये मंत्र जो है प्रभावशाली हो जाएगा। और उसके बाद जो आपको इसका प्रयोग करना है उसको क्या करना है कि रोगी को आप लिटा दें या बिठा दें, कैसे भी करें, और आम की लकड़ियाँ ले लें और उसके अंगारे में लोबान की आहुति दें। पाँच या सात बार मंत्र का जाप करें और जप की समाप्ति के बाद आग में लोबान डाल दें। और उसके बाद उसी हवन की जो राख होती है वो रोगी के शरीर पर मलें, माथे पर, हृदय आदि पर, सब पर लगाएं। और भस्म लगाते समय भी जो है मतलब इस मंत्र को जपते रहें। लेकिन कई बार क्या होता है कि कोई कोई भूत ना इतना शक्तिशाली होता है कि वो फिर भी उस उसकी छाया रह जाती है। तो उस स्थिति में क्या करें कि आप एक अनार की कलम ले लें, मतलब कि अनार की लकड़ी, और उसको कलम टाइप बना लें और लाल चंदन से एक भोजपत्र पे इस मंत्र को लिख लें। और फिर इस मंत्र को जो मैं ऊपर मंत्र है जो आप उस पर लिखेंगे ना भोजपत्र पे, उसी मंत्र को पढ़ते हुए उसे लोबान की थोड़ी सी धुनी दे दें और उसे किसी भी तांबे के ताबीज में भर के रोगी की किसी रोगी की भुजा में बांध दें या फिर उसके गले में लटका दें, तो इससे उसको लाभ मिलेगा और वो भूत उसको छोड़ देगा, बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट छोड़ देगा। तो मंत्र मैं आपको बता देता हूँ लास्ट में, मंत्र थोड़ा सा बड़ा है तो मैं इसको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और वहाँ से आप इसको याद कर लेना। मंत्र इस प्रकार है: ओम ह्रीं भ्रीं फट स्वाहा, पर्वत हंस स्वामी आत्मरक्षा सदा भवेत, नौ नाथ चौरासी सिद्धियां की दुहाई, हाथ में भूत पांव में भूत, भभूत मेरा धारण माथे राखो, अनाड की जोत सबको करो सिंगार, गुरु की भक्ति मेरी शक्ति, फुरो मंत्र ईश्वरो वाचा, दुहाई भैरव की। तो ये मंत्र है और इसमें मैं एक बार और पढ़ करके आपको सुना देता हूँ। ओम ह्रीं भ्रीं फट स्वाहा, पर्वत हंस स्वामी आत्मरक्षा सदा भवेत, नौ नाथ चौरासी सिद्धियां की दुहाई, हाथ में भूत पांव में भूत, भभूत मेरा धारण माथे राखो, अनाड़ की जोत सबकी करो सिंगार, गुरु की शक्ति मेरी भक्ति, फुरो मंत्र ईश्वर वाचा, दुहाई भैरव की। तो ये मंत्र है, इसको आप याद कर लेंगे और जो मैंने विधि बताई है उसी विधि से आप इसको सिद्ध करके और इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें चैनल को। और मैं आपसे अब विदा लेता हूँ। बोलिए मेरे साथ, बोलिए हनुमान जी महाराज।